आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वर्ष के अंतिम दिन 31 दिसंबर के सिंह राशि फल के बारे में। ये 31 दिसंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, इस दिन ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के बदलाव, किस तरह के उपाय आप कर सकते हैं, तो सारी चीज़ें आपको विस्तार से पता चलेंगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ। अभी जो 31 दिसंबर का दिन है ये कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है और मघा नक्षत्र रहेगा। बहुत अच्छा योग बना हुआ है, भगवान विष्णु का योग है, प्रीति नाम का योग बनेगा। चंद्रमा आपके लगन में विराजमान है, सूर्य आपकी राशि के स्वामी धनु राशि में पूर्व साड़ा नक्षत्र में विराजमान है। इसके साथ ही बना हुआ है यहाँ पर रवि योग। एक ग्रह का इस दिन राशि परिवर्तन है जो काफ़ी विशेष है, काफ़ी खास है, क्योंकि उसी के उस ग्रह के गोचर पे ही नए वर्ष की शुरुआत होनी है। गुरु आज मार्गी हो जाएंगे और गुरु के मार्गी होने से नए वर्ष में जो प्रवेश आपका होने वाला है उसमें कई तरह के अच्छे बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि गुरु एक ऐसा ग्रह है जो बहुत ही शुभ ग्रह कहे जाते हैं। शुभ ग्रहों की श्रेणी में आते हैं, पवित्र ग्रहों की श्रेणी में आते हैं और इनके जो प्रभाव हैं वो उतने ही शुभ देखने को मिलते हैं। अब मार्गी होंगे, सीधी चाल चलेंगे तो आपको सीधे सीधे लाभ भी देंगे। अब ये कैसे आपको लाभ मिलेंगे, चलिए विस्तार से बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ तो आपको एक अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है इस दिन। अभी जो मौसम है, मौसम की वजह से आपको थोड़ी सी दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं, तो थोड़ा सा स्वास्थ्य पर ध्यान रखकर चलेंगे तो अपनी हर एक चीज़ पर आप ध्यान दे पाएंगे। अपनी एकाग्रता को बरकरार रखें। एकाग्रता को अगर बरकरार रखने में दिक्कत आ रही है इस राशि के स्टूडेंट्स को, तो आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि आज जो आपका वक्त है अगर वो बीत गया तो कभी लौट कर नहीं आएगा, तो थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी अगर बात की जाए आपके परिवार की, आपके वैवाहिक जीवन की, आपके प्रेम जीवन की, तो मैं कहूँगी आज के जैसा दिन नहीं है, बहुत ही शानदार दिन आपके लिए रहने वाला है। इस दिन ग्रह जो हैं उनका जो प्रभाव है वो आपके जीवन में कुछ ऐसे मुद्दों को ठीक करने का कार्य करेगा कि आप उन चीज़ों को सोचकर थोड़ा भावुक हो जाएंगे। आपको ऐसे कार्य आज करने को मिलेंगे जिनको आप करना चाहते थे, जिन कार्यों से आप जुड़ना चाहते थे। बस शांत रहते हुए ऐसे कार्य को करें और कोई भी निर्णय अगर आपको कामकाज के सिलसिले में लेना है तो जल्दबाजी में नहीं लेना है, ताकि बाद में आपको पछतावा ना हो। भावनात्मक रूप से आप बहुत अच्छे अनुभव कर पाएंगे, मानसिक रूप से स्थिरता महसूस कर पाएंगे। और इस दिन दोपहर में जो समय होगा वो बहुत ही शुभ होने वाला है, 3 बजे के बाद का समय। आप उस हिसाब से अगर अपनी योजना बनाएंगे तो आपके लिए ये योजनाएं काफ़ी अच्छी होने वाली हैं।
शाम का समय बहुत अच्छा है। शाम के समय कोई अच्छी योजना बनाकर आप अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के लोगों के साथ समय बिता सकते हैं। और इस दिन देखिए, प्रेम जीवन में अगर मैं बात करूं तो रोमांच से भरपूर रहेगा, आनंददायी रहेगा, काफ़ी रोमांचक रहेगा। किसी भी स्थिति में बस अपने खाली समय का सदुपयोग करना सीख जाइए। समय की कदर कीजिए। समय की कदर नहीं करने करेंगे तो आपका ही नुकसान होगा। फिर चाहे आप स्टूडेंट हैं या आप किसी और कोई आप जॉब करते हैं, तो समय बहुत महत्वपूर्ण है। आप आपके आसपास के लोग क्या कर रहे हैं इस पर भी आपको ध्यान रखना है, लेकिन उनसे उनको क्या नुकसान क्या फ़ायदा हो रहा है इस पर भी ध्यान आपको रखना है। आज आपका खिंचाव जीवन साथी की तरफ ज़्यादा रहेगा। जीवन साथी के साथ खिंचाव और आकर्षण आप गजब का महसूस करेंगे। जिन लोगों का आत्मविश्वास कमज़ोर है आज वो फुल कॉन्फिडेंट होने वाले हैं। किसी से अपनी बात कहना चाहते थे तो अपनी बातों को भी शेयर कर सकते हैं। आपके अंदर एक गुण होता है नेतृत्व करने का गुण, और ये जो आपकी एक क्षमता है इसकी वजह से आपके करियर में वृद्धि हो सकती है। अगर आप एक साथ कई कामों को कर रहे हैं, कई कामों से आप जुड़े हुए हैं, तो ज़रूर मैं कहूँगी कि पहली बात तो एक साथ बहुत सारे कामों से आप ना जुड़ें। आ, इसमें आपके लिए आप एक ही चीज़ पर फोकस ना करके कई जगह आपका फोकस भी बटेगा और आप एक ही चीज़ पर फोकस नहीं कर पाएंगे, यानी आपको अच्छे लाभ नहीं प्राप्त कर पाएंगे। तो अपनी क्षमताओं का पूरा प्रयोग करें, इससे आप काम का भी मज़ा लेंगे, आपका प्रदर्शन भी अच्छा होगा। नया चीज़ों को सीखने की तरफ आप बढ़ें, नया तकनीकी ज्ञान प्राप्त करें और किसी भी चीज़ को प्राप्त करने की जो कोशिशें चल रही हैं उनको प्राप्त करने में जी जान लगा दें। ये नया वर्ष आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ें लेकर आया है। अच्छे ग्रहों के साथ, अच्छे गोचर के साथ इस वर्ष की शुरुआत हो रही है तो फेवरेबल रहेगा। और ये आखिरी दिन है इस वर्ष का। मन में बहुत सारी चीज़ें होंगी, कुछ लोग पार्टी करने के मूड में होंगे और कुछ लोग घर में ही समय बिताना पसंद करेंगे। आज छुट्टी का दिन है, रविवार का दिन है, लेकिन सबके लिए छुट्टी का दिन भी नहीं है। जो जॉब कर, जो व्यापार करते हैं, जो दुकानदारी करते हैं, उनके लिए आज मन काफ़ी उत्साहित रहने वाला है, बिजी रहने वाला है। अगर आप मार्केटिंग का काम करते हैं तो आज आपके लिए बहुत अच्छे लाभ के योग भी बन रहे हैं। मार्केटिंग के फील्ड में आज आपको कुछ कर दिखाने का मौका मिलेगा, कुछ पिछली चीज़ों से लाभ मिलेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए अच्छा दिन है और बुजुर्गों में अगर स्वास्थ्य संबंधी कोई दिक्कतें चल रही थी तो वहाँ अच्छी आपको राहत मिलेगी। जो राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं उनको आज किसी महत्वपूर्ण चर्चा में शामिल होने का मौका मिल सकता है, जिसमें उन्हें अपनी बात लोगों के सामने ज़रूर रखनी चाहिए। और यात्रा का भी योग है, सिंह राशि के जातक किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं। यात्रा करते समय ऐसे लोगों से दूरी बनाकर रखें जो ईर्ष्यालु हैं, झगड़ालू हैं, क्योंकि ऐसे लोग आपकी यात्रा को बर्बाद कर सकते हैं। कोई मित्र अगर आपसे धन उधार मांगने आता है तो थोड़ा सोच समझ कर दें, अब आपका पैसा वापस मिलेगा या नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखें। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन है, शिक्षा में आ रही समस्याओं पर आप पूरा फोकस बना पाएंगे और पिता की तरफ से कुछ अच्छा, कुछ खास आज आपके लिए होने वाला है, तो उसके लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा।
देखिए, आप अगर एक टीचर हैं तो आपके लिए आज का दिन बहुत अच्छा होने वाला है। आज आपको कुछ ना कुछ पुरस्कार स्वरूप ज़रूर मिलने वाला है। कुछ इस राशि के जातक जो कुछ इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे थे और आपने ये सोचा कि आपको ऐसी जगह पैसा लगाना चाहिए जहां आपको तुरंत फ़ायदा मिले या आपके जो फ़ायदे की स्थितियां हैं उनसे आपके परिवार को भी बेनिफिट मिले, तो कुछ ऐसी चीज़ें आपके सामने आ सकती हैं। घर की साज सज्जा पर खर्चा करेंगे, घर के खान पान पर, अच्छे खान पान पर, कुछ ज़रूरतों को पूरा करने के लिए खर्चा करेंगे। खर्चे का योग भी बना हुआ है। घर वालों के साथ इस दिन का लुत्फ भी उठाएंगे। और जहाँ तक प्रेम जीवन की बात है तो देखिए, प्रेम जीवन अच्छा है, आपका वैवाहिक जीवन भी बहुत शानदार है। आज फैमिली के साथ वक्त बिताना आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। अगर किसी भी चीज़ पर आपको गुस्सा आता है तो अपने क्रोध पर आपको थोड़ा सा कंट्रोल ज़रूर करना है। आपको किसी भी तरह का दुर्व्यवहार करने से बचना है। ऐसी चीज़ों को अवॉइड करेंगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि नए वर्ष की शुरुआत एकदम शांति के साथ आप शुरू करें। क्योंकि यहाँ जो ग्रह हैं आपकी राशि के स्वामी हो गए, वो धनु राशि में विराजमान है जो कि गुरु की ही राशि है। साथ में मंगल भी बैठे हैं, तो छोटी छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है। तो बस अपने गुस्सों को थोड़ा सा कंट्रोल में रखें। गुस्से कंट्रोल में रहेगा तो आप अपनी जो अपनी प्रतिक्रिया है उनको अच्छे तरीके से जाहिर कर पाएंगे। घर का कोई सदस्य नौकरी के लिए दूर जा सकता है, तो उनसे भी आज काफ़ी ज़्यादा मुलाकात या काफ़ी ज़्यादा बातें करके आपको अच्छा लगेगा। अब उपाय की बात करते हैं, क्या उपाय आप कर सकते हैं। तो सूर्यदेव को अर्घ्य दें, ओम सूर्य नारायण नमो नमः मंत्र का जप करें और किसी भी एक आ, कोई आपको ज़रूरतमंद व्यक्ति दिखता है, महिला है या पुरुष है, तो उसको गुड़ का दान ज़रूर करें। इस गुड़ के दान से आपको बहुत अच्छे फ़ायदे दिखाई देंगे और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।